Hello guys, this is Vikram. और जानता हूं कि काफ़ी लेट हूं, वीडियो काफ़ी समय के बाद आ रही हैं, लेकिन सीज़न ही कुछ ऐसा है, आप लोगों का प्यार मिल रहा है तो हम लोग उसे एंजॉय करने में बिजी हैं। खैर, अब से वीडियो मैं कंटिन्यू रखने की कोशिश करूंगा फिर से। आज की वीडियो स्पेशल है क्योंकि आइटम ही कुछ स्पेशल लाया हूं। आज लाया हूं आप लोगों के लिए मारानी का डीएसपी, मतलब कि speaker मैनेजमेंट सिस्टम। इसे हम लोग Digital Crossover के नाम से भी जानते हैं। ये रहेगा मारानी कंपनी की ओर से। मारानी एक स्पीकर्स में और एक्टिव speaker और इन टाइप के एक्टिव मॉनिटर्स के लिए, एक्टिव क्रॉसओवर्स के लिए बहुत बड़ा नाम, जाना माना नाम है। और इनके कई सारे प्रोडक्ट ऑलरेडी मार्केट में चल रहे हैं। ये भी प्रोडक्ट कई बार आपने पहले भी देखा होगा, लेकिन रिव्यू मैं इसको पहली बार कर रहा हूं। आज हम लोग इसे सेट करने वाले हैं, इस Digital Crossover को आपको अनबॉक्सिंग भी करके दिखाएंगे, इसे सेट भी करेंगे, इस फॉर्मूला को आप तक लाएंगे, समझाएंगे और आपको इसे करने का मौका भी देंगे। इन सबको करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर आप लोग इसे लेना चाहते हैं तो नज़दीकी डीलर से कांटेक्ट कीजिए या तो फिर हमें भी याद कर सकते हैं। VKI VAN का ऑफिस नंबर मैं नीचे दिए देता हूं, वहां से आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। Maharashtra में हमारी शॉप है और इसका लाइव डेमो आप यहां आके भी देख सकते हैं। वैसे वीडियो में मैंने पूरी पूरी कोशिश करी है इसका डेमो देने के लिए, तो आप लोग इस वीडियो को अगर हेडफोन में सुनेंगे तो आप लोग इसकी क्लैरिटी समझ सकते हैं और bass में क्या डिफरेंस आता है, मिड में क्या चेंज होता है, ये आप लोग इसके थ्रू समझ पाएंगे। आज हम लोग इसे मैन्युअली सेट करने वाले हैं, यानी कि हम लोग इसे पीसी या लैपटॉप से कनेक्ट करे बिना ही इसे सेट करेंगे, क्योंकि ये एक ट्रेडिशनल मेथड है, आपको इसके फ्रीक्वेंसी रेंज की जानकारी थोड़ी बहुत होनी चाहिए इसके बारे में। चलिए आज इस वीडियो को करते हैं फिर स्टार्ट। तो आइए अब अनबॉक्सिंग के साथ स्टार्ट करते हैं मारानी का डीएसपी को ओपन करने का काम। बाहर बॉक्स पे भी सारा डिटेल लगभग दिया हुआ होता है। इसमें नेविगेशन का बटन दिया हुआ है, सिलेक्शन का बटन है एंटर करने के लिए, और एस्केप का बटन है, और काफ़ी सारे बटन्स जो आपको चलते बोलते मैं दिखाने वाला हूं आगे। इसमें क्लिप इंडिकेटर है, लिमिटर का इंडिकेटर है, इसमें आपको ज़ीरो डीबी का इंडिकेटर है, आप कहां तक जा सकते हैं वॉल्यूम में उसका इंडिकेटर है, इसका सीरियल नंबर लिखा हुआ है जो कि बारकोड के साथ है। बॉक्स पे डिजाइंड इन इटली लिखा हुआ है, लेकिन अंदर ओपन करने के बाद आपको एक चौंकाने वाली बात दिखने वाली है, जिसमें क्लियर क्लियर मेंशन किया गया है कि designed in Italy, made in China.
बॉक्स को हम लोग ओपन कर लेते हैं एक बार। इस पे फ्रेजाइल के स्टिकर लगे हुए हैं, यानी कि इसमें ग्लास का आइटम है, इस टाइप का स्टिकर लगा हुआ है। इसके अंदर आपको सीडी दिख जाएगी, डेटा केबल दिख जाएगा, पावर कॉर्ड दिख जाएगा, साथ ही साथ एक मैनुअल, थोड़ा सा थर्माकोल और पॉलीथीन भी होता है। आइए अब इस क्रॉसओवर को हम लोग पॉलीथीन से बाहर निकाल लेते हैं। पहले मटेरियल देख लेते हैं उससे। ये पावर कॉर्ड, डेटा केबल और सीडी। सीडी इसका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के लिए होती है, जो कि लैपटॉप या कंप्यूटर में आप लोग लगा के यूज़ कर सकते हैं। हम लोग इस बार इसे मैन्युअली सेट करने वाले हैं, क्योंकि मैन्युअली ज़्यादा इजीली ये सेट हो जाता है। इसके साथ सिलिका जेल को पैक किया जाता है ताकि ये मॉइस्चर से थोड़ा सा सेफ रहे। कमाल की बात यह है कि हमारे रेगुलर वाले स्टाफ ने इसे उल्टा रख दिया है। So guys, this happens to be Marani DPA 260P। ये एक speaker मैनेजमेंट सिस्टम है या Digital Crossover भी बोला जाता है। इसके अंदर आपको स्पीकर्स को कनेक्टिविटी दी जाती है। दो इनपुट लेके छह आउटपुट आप निकाल सकते हैं। स्पीकर्स को फ्रीक्वेंसी रेंज के अनुसार बजा सकते हैं। अगर आप bass में सिर्फ bass फ्रीक्वेंसी डालना चाहते हैं तो वो सेट कर सकते हैं। टॉप में मिड और हाई की फ्रीक्वेंसी डालना चाहते हैं तो सेट कर सकते हैं। इसे थ्री वे, फोर वे या जिस भी वे पे आप चलाना चाहते हैं चला सकते हैं मैन्युअली सेट करके। इसमें बैक साइड में पावर ऑन का सॉकेट है। मिक्सर से इनपुट के लिए इनपुट सॉकेट्स दिए गए हैं। इसमें एक्सएलआर पिन्स लगती हैं। आउटपुट साइड में भी एक्सएलआर पिन के सॉकेट्स दिए गए हैं, जो कि छह सॉकेट हैं। इनको हर एक को आप इंडिविजुअली सेट करके उसमें से पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ आउटपुट आप निकाल सकते हैं। ये दो इनपुट वाले हैं ए बी, और ये छह सॉकेट आउटपुट के लिए हैं। मज़े वाली बात यह है कि ये आपको सेट ऑलरेडी मिलता है। डिफ़ॉल्ट सेटिंग इसका फुल रेंज speaker के लिए बनाया जाता है। मतलब आप इसे अगर बिना सेट किए यूज़ करते हैं तो आपको 20 हर्ट्ज से लेके 20 किलो हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसीज पे ये काम करता हुआ मिलेगा। मेटल चेसी के साथ ये आपको मिलता है और S M P S based power supply इसमें होती है, ताकि वोल्टेज फ्लक्चुएशन के बाद भी आपको एक स्टेबल पावर सप्लाई इसमें मिलती रहे। पावर स्टेबल रहेगा तभी आपकी वॉल्यूम एकदम इससे स्टेबल निकलेगी।
इनपुट और आउटपुट सेक्शन की एलईडी इंडिकेटर्स अलग-अलग दिए हुए हैं। इसे ऑन करके मैं आपको दिखाता हूँ और सेटिंग थोड़ी बहुत समझा देता हूँ। पहले आप इसे ऑन करेंगे तो डिस्प्ले स्टार्ट हो जाएगा। डिस्प्ले में कंपनी ने अपना टू इन सिक्स आउटपुट वाला स्लोगन फैला रखा है। ये डिफ़ॉल्ट प्रीसेट्स हैं जो कि इसमें डले हुए हैं फुल रेंज की फ्रीक्वेंसी पे। अब आप इसे बदल सकते हैं। नेविगेशन के बटन से आप इसमें सिलेक्ट कर सकते हैं, या तो आइदर आपको उस पर्टिकुलर इनपुट या आउटपुट सेक्शन का बटन दबाना होता है सामने से, जिससे वो सिलेक्ट होगा। यहाँ से अब हम लोग आउटपुट सेक्शन देख रहे हैं जिसमें सारे lights म्यूट पे रखे हुए हैं। इन lights को बंद करने के लिए हमें इसे दबाना होता है, वो भी थोड़े समय के लिए, जैसे कि ये दबाने के बाद बंद हो गया। और अगर इसे हम लोग सिर्फ क्लिक करते हैं तो इसका सेटिंग वाला ऑप्शन ओपन होता है। सेटिंग वाले ऑप्शंस में आपको सबसे पहले आउटपुट दिखाया जाता है कि आउटपुट वन पे हम लोग हैं, उसका नेम आउटपुट वन है। उसके बाद सेकंड में सोर्स कौन सा है, इनपुट एल वाली साइड या आर वाली साइड, मतलब मिक्सर से जो आउटपुट आया है, इसकी गेन कितनी है। तो bass के लिए हम लोग गेन बढ़ाते हैं, एंटर करने के बाद इसकी आप गेन बढ़ा सकते हैं। bass के लिए हम लोग थ्री डीबी तक की गेन रखेंगे और उसके बाद हम लोग फेज पे जाएंगे। फेज अगर आपके नॉर्मल है तो ठीक है, नहीं तो आप रिवर्स भी कर सकते हैं। डिले टाइम आप bass और टॉप के डिले टाइम को सेट करने के लिए रख सकते हैं। उसके बाद बाईपास को हम लोग ऑन रखते हैं क्योंकि उसके बाद ही आप लोग पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे उससे काम करवा सकते हैं। बाईपास को अगर आप ऑफ रखेंगे तो आपको फ्रीक्वेंसी रेंज में वो काम करता हुआ मिलेगा, जो कि आपको करना है। बाईपास को ऑफ करके ही चलाना है। अब यहाँ पे फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से स्टार्ट होती हुई दिख रही है हमें। हम लोग इसे चेंज कर सकते हैं। हम लोग इसे 40 हर्ट्ज से स्टार्ट करेंगे और क्योंकि ये bass फ्रीक्वेंसी है तो हम लोग इसे हाईएस्ट जो रखेंगे लगभग 150 हर्ट्ज पे इसे एंड कर देंगे। बड़ा रोटरी स्विच घुमाने से आप इसकी फ्रीक्वेंसी को फास्ट चेंज कर सकते हैं। 100 के इफेक्ट से ये चेंज होगी, छोटा रोटरी स्विच घुमाने से ये नंबर्स में चेंज होगी।
ये 170 हर्ट्ज पे रख देते हैं ताकि आपको punch और vibration दोनों अच्छे से मिल जाएं। बाईपास ऑफ पे रख देंगे और इसमें आप सेट भी कर सकते हैं। अब जैसे मान के चलते हैं कि हमने इसमें फ्रीक्वेंसी रेंज सेट कर दिया है इसके लिए। अब टॉप के लिए हम लोग कौन सा टाइप का यूज़ करेंगे क्रॉसओवर, वो अपने मन पे है। आप बटरवर्थ भी यूज़ कर सकते हैं, लैंग्वेज राइले भी। इसमें भी आपको स्लोप सेट करने के लिए ऑप्शन मिलते हैं, जैसे सिक्स डीबी का स्लोप है, सिक्सटीन डीबी का है, ट्वेंटी फोर डीबी का है, वो अपने मर्जी से आप सेट कर सकते हैं। हम फर्स्ट नंबर पे bass और लास्ट नंबर पे हम लोग हाई मिड वाला ऑप्शन सेट करने वाले हैं। हाई मिड के ऑप्शन में आपको बाईपास ऑफ रख के उसमें एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी रेंज डालनी होती है। ये हमने इनपुट एल कर दिया है और गेन भी हम लोग ज़ीरो डीबी रखेंगे और आगे चलते हैं फ्रीक्वेंसी रेंज पे। इसमें आपको फ्रीक्वेंसी जो है स्टार्ट करनी होती है अपनी मर्जी से, लेकिन हम लोग क्या करेंगे, इसे स्ट्रॉन्ग सा क्रॉसओवर इफेक्ट लगा देंगे बटरवर्थ का और उसमें सिक्सटीन डीबी का हम लोग स्लोप दे देंगे ताकि आप लोगों को ऐसा प्रतीत हो कि इसमें से bass माइन्यूट सी आ रही है, जो कि लो मिड वाला पार्ट होता है, और बाकी bass पूरी bass में से आ रही है। अभी जब तक आप लोग इसे प्रैक्टिकली नहीं देखते हैं समझना मुश्किल होता है, लेकिन इसमें मैं जितना हो सकता है आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। जैसे हमने आउटपुट सेक्शन को मैनिपुलेट किया है, वैसे ही हम लोग इनपुट सेक्शन को भी मैनिपुलेट कर सकते हैं। अब अगर आप लोग इसे एडिट नहीं करना चाहते हैं और म्यूट बंद करना चाहते हैं तो दबा के रखिए उन बटन्स को। देखिए, मारानी डीएसपी के बारे में मैं आपको बताऊं, ये एक टू इनपुट सिक्स आउटपुट वाला Digital Crossover हुआ, speaker मैनेजमेंट सिस्टम बोला जाता है। डीपीए टू सिक्स जीरो पी इसका मॉडल नंबर होता है। ये मॉडल इंस्पायर्ड है, मतलब बहुत सारी कंपनियों के सेम मॉडल बनते हैं टू इनपुट सिक्स आउटपुट वाले। इसमें स्पेशल क्या है? इसमें स्पेशल है कि इसका सेटिंग का तरीका। ये सेटिंग में अगर आप speaker का फ्रीक्वेंसी रेंज के बारे में जानकारी रखते हैं, अगर आप उसे कनेक्ट करने का तरीका जानते हैं, तो ये मक्खन है, बच्चों का खेल है ये आपके चलाने के लिए। और इसके बाद क्वालिटी में जो डिफरेंस आता है वो बड़े-बड़े क्रॉसओवर्स एक्टिव, मतलब कि, अ, मैनुअल वाले क्रॉसओवर जो कि गोल बटन वाले होते हैं, उन्हें लेने के बाद भी आप नहीं कर पाते हैं। एक्चुअली इसको लगाने के बाद आपको इक्वलाइजर की भी जरूरत नहीं के बराबर पड़ती है। आप लगाएंगे तो बहुत अच्छी बात है, वरना तो ये इक्वलाइजर का भी काम करता है।
आज हमने जो फॉर्मूला सेट किया इसके ऊपर वो बहुत ही इजी सेट किया है। हमने एक फ्रीक्वेंसी दिया है speaker के लिए जो कि bass की तरफ चलेगी। हमने इसका बाईपास ऑन रखा है और हमने एक मिड रेंज को एक फ्रीक्वेंसी दी है जिसमें bass हमने लगभग कट कर दिया है ताकि हाई फ्रीक्वेंसी और मिड फ्रीक्वेंसी टॉप में से आए और bass में सिर्फ bass की फ्रीक्वेंसी आए और इसके वजह से फ्रीक्वेंसी का क्लैश ना हो, ओवरलैप ना हो, जिसकी वजह से आपको आवाज रोती हुई प्रतीत ना हो, आवाज की क्लैरिटी आपको 100% मिले। अब इसको सेट करते करते मैंने इसके साथ टेस्टिंग भी किया आउटडोर में जाके, तो वो आउटडोर की टेस्टिंग भी आपको साथ में सुनाई देते हैं। तो आप लोग अपने हेडफोन लगाइए और टेस्टिंग को एंजॉय कीजिए।
देखिए, इस पे सबसे पहला थॉट लिखा हुआ है, be a voice not an echo, यानी अपनी आवाज खुद बनिए, किसी और की इको ना बनिए। कहावत तो एकदम ठीक है, क्योंकि इसकी सेटिंग इस डीएसपी में ही है। आप अगर मारानी को देख के किसी अदर 260 को लेते हैं जो कि इसके जैसा है, तो आपको मारानी जैसी क्वालिटी नहीं मिलती है। अब इसमें क्या-क्या चीजें मैं आपको शॉर्ट में बताता हूं। जैसे कि आपको लिमिटर दिया हुआ है, इसमें एक डेसिबल फैक्टर दिया हुआ है कि आपको अपनी वॉल्यूम को कितने डेसिबल तक उठाना है। जीरो डीबी जो होता है हम लोग नॉर्मल रखते हैं Amplifier को भी, लेकिन आप उसको एनहांस करके 15 डीबी प्लस तक जा सकते हैं। अगर आपको सिर्फ bass की वॉल्यूम एनहांस करनी है तो हमने जैसे 3 डीबी उसको बढ़ा दिया है, लेकिन मिड की वॉइस को हमने 0 डीबी पे सेट किया है इन स्टैंडर्ड वॉइस पे। आपको लाइटिंग इंडिकेटर है जिससे ये पता लगेगा कि आपकी वॉइस कितनी है। आपको क्लिप वाली रेड लाइट से ये पता लगेगा कि इसमें कब आपकी वॉल्यूम हद से ज्यादा बढ़ गई है और अब आपको वॉल्यूम कम करनी है। Speaker मैनेजमेंट सिस्टम से सबसे बड़ा बेनिफिट यह है कि अनवांटेड फ्रीक्वेंसीज आपके speaker तक नहीं पहुंचती है, जिससे speaker उड़ने का डर आपका 90% कम होता है और क्लैरिटी 100% श्योर होती है। देखिए, इसका मार्केट price जो है मैं आपको बता देता हूं, अराउंड 30,000 से कम इसका प्राइसिंग चल रहा है और ये मार्केट में अभी कुछ टाइम तक अवेलेबल है। आगे के स्टॉक का मैं आपको जानकारी नहीं दे पाऊंगा आज के डेट में, क्योंकि मुझे भी नहीं होती है। तो आशा करता हूं कि मारानी डीएसपी का वीडियो आपको अच्छा लगा है, speaker मैनेजमेंट सिस्टम का वीडियो आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगने पे लाइक कीजिए और ऐसी और वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करे रखिए और मैं ऐसी और वीडियोस बनाता रहूंगा। अगली वीडियो में मिलता हूं। Thank you guys.